हेलो दोस्तों एक बार फिर साइब का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ओडून बैलोजी में मैं हूँ गौरब और आज की इस ओडून एक्जाम अपडेट में हम लोग बात करने बाले हैं अब स्क्रिणिंग और सक्षातकार की वेवस्था को खत्म कर दिया गया है और डिरेक्टली जो है आप एक्जाम प्री और में दीजिये उसको कुंप्लीट कीजिये और डिरेक्ट रिटूट्मेंट में चले जाए आज हम लोग इस के बारे में बात करने वाले हैं वेकंसी के बारे में और इंपॉर्टेंट डेट उसका एक्जाम पाटर्न और उसके सिलिबस के बारे में सबसे पहला बात आता है कि कब इसका सुरुवात है जैसे कि अप्लिकेशन फॉर्म सब्मिशन डेट जो है स्टार्ट हुआ है 22 दिसम्बर से और यह 18 जनवरी तक चलेगा और 22 इस तक आप भी सब्मिशन कर सकते हैं लेकिन जो फॉर्म फिलिंग का डेट है वो आपका 18 जनवरी को ही है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा यह लाया गया है अगर आप ऑनलाइन अपलाई करना चाहते हैं तो यूपी-PSC.UP.NSC.IN पे जाके इसको अपलाई कर सकते हैं क्वालिफिकेशन इसका क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री पोस्ट ग्रिजेट आपको रिस्पेक्ट सब्जेक्ट में होना पड़ेगा जिसके लिए आप अपलाई करना चाह रहे हैं और मेल और फिमेल कंडिडिट के लिए अलग लग पोस्ट रखे गए हैं जैसे कि 991 अ изб क्यान भे पोस्ट मेल कंडिडिट के लिए है टोटल और 482 पोस्ट फिमेल कंडिडिड़ के लिए हैं टोटल पोस्ट के अगर हमनों बात करें, तो 403 इसे हमें 53 post है total अब biology के अगर बात करें हम लोग तो male और female के लिए इसमें भी अलग-लग seat है जैसी male के लिए 137 seat है और female के लिए 91 seat रखा गया है और अगर अगर अधर सब्यक्त का डिल दिया हुआ है वीडियो को पॉंच करके उसकления Afro कि यो पूरा जो है मेल के लिए बनाया गा है कि सब्यक्त में कितना सीट है और यह है फिमेल के लिए कि सब्यक्त में कितना सीट है अब इसका salary, salary इसका क्या होगा? इसका जो pay scale है, 93,000 से लेके 34,000, grade पे 480,000, level 8 है qualification, बस आपको जिसमें भी आप भरना चाहरे हैं, उस subject में master degree, post graduate degree होना ज़रूरी है age limit क्या है? 21 साल से 40 साल तक इसका age limit है, वो भी 1 July 2020 को हो जाना चाहिए selection process क्या है? एक pre-exam होगा, prelims और दूसरा mens होगा, अब prelims में जो pass करेंगे, उसको mens qualify करना पड़ेगा, इसके बाद उसका complete हो जाएगा इसमें interview और वो सारी चीजें खतम कर दी गई हैं, आपको दोनों exam qualify करने हैं यह important state है, यानि कि 22 December को यह शुरू हुआ है, 18 जनवरी तक आप भर सकते हैं, फी payment करने का 22 जनवरी तक समय है, यानि कि हर हाल में 22 जनवरी को यह close हो जाएगा इसके बाद जो फी का बात है, जो जेनरल EWS और OBC है, उसके लिए 125 रुपीज का फी है, जो SCST category में है, उसके लिए 65 है, और जो PH category में है, उसके लिए 25 रुपीज का फी है Oman category के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है, कि कम होगा, वो according to category ही होगा, अब payment mode के अगर बात करें, तो examination fee आप credit card, debit card या net banking किसी भी तरह से pay कर सकते हैं अब exam pattern क्या है, जो prelims exam होगा, उसमें से objective type exam होगा वो, इसमें general study का question रहेगा और आपका specific subject इसके लिए आप apply कर रहे हैं, उसका question होगा तो 40 questions होगे, आपका general study से, और 80 questions होगे आपका specific subject से, दो घंटे का समय मिलेगा, और total 300 mark का होगा इसका main exam वो objective type नहीं है, इसका main exam जो है वो descriptive type है, उसमें हिंदी ऐसे होगे, और आपका specific subject से भी questions होगे हमें एक video लिकर आएंगे फिर कि इसका exam में क्या-क्या पूछा जाएगा, क्या से लिए बैसे और क्या pattern होगा, अभी हम लोग बात करते हैं, prelims के बारे में तो अब कुछ important points क्या है, इसमें negative marking है, अगर आप गलत question क्लिक करते हैं, तो उसके लिए negative marking है SCST candidate के लिए minimum qualification जो है, जो उसका marks होना चाहिए, वो fixed है, और वो 35% है, इतना आपको prelims में करना ही है इसके बाद other category के लिए जो है, वो 40% fixed है, अगर इससे नीचे आप करते हैं, तो आपको qualify नहीं माना जाएगा, आप means के लिए नहीं जा सकते हैं अब है कि जितना भी prelims में pass करेगा, वो कितना student होगा, जितना उनके पास vacancy है, उससे तेरा गुना जादा ये prelims में pass करेंगे, main exam के लिए, और जो main exam में qualify करेंगे, वो final candidate होंगे, उसके recruitment के लिए ये कुछ important point थे इस exam के लिए, अब एक है general study में आपको क्या पढ़ना चाहिए, ऐसे general study एक broad topic है, इसमें कुछ भी पूछा जा सकता है, फिर भी अगर एक overview लें, तो general science आपको पढ़ना है, high school standard तक, history पढ़ना है, इंडिया का, national movements पढ़ने है, quality पढ़ना है, economic पढ़ना है, culture पढ़ना है, agriculture पढ़ना है, commerce पढ़ना है, trade पढ़ना है, world geography, Indian geography, natural resources of India, current national and international important events आपको जानने है, logic reasoning based जो general intellectual intelligence का exam का, जो questions हैं, आपको वो सारे चीज़ें प्राक्टिस करनी है, जैसे education, culture, agriculture, इसमें जो कुछ specific knowledge होते हैं, इस सबके बारे में, वो आपको जानना है, खास कर चुकि ये उत्तर प्रदेश का exam है, उत्तर प्रदेश में जो ये सारी traditions हैं, उसको आपको जरूर जानना चाहिए, इसके बाद elementary mathematics, up to 8th level, up to 10th level भी आप कर सकते हैं, जो कि आपके लिए ज्यादा बेहतर है, इसके बाद ecology और environment, ये सभी general study में आते हैं, ये सभी आप कबर करने चाहिए, इसके बाद आपका अपना syllabus जो है, मैं और subject की बात नहीं करूँगा यहाँ पर, मैं बात कर रहा हूँ, बातनी का, अगर आप life science के लिए अपलाई कर रहे हैं, यानि की, जीब बिग्यान के लिए, तो आपको बातनी में क्या-क्या पढ़ना है, इसका syllabus दिया हुआ है syllabus completely, आप अगर आप इसके advertisement में जाएंगे, तो आपको syllabus complete मिल जाएगा, जिसमें से, plant biodiversity है, इंजियो स्पम पढ़ना है, plant physiology पढ़ना है, आपको microbiology पढ़ना है, इसके बाद economic botany पढ़नी है आपको, इसके बाद plant pathology पढ़ना है, ecology and environment पढ़ना है, जो कि आपके general study के लिए भी important है, इसके बाद आपको animal diversity पढ़ना है, वो हो गया botany का portion, अब हम लोग बात करें, psychology के portion में, इसके बाद codate है, anatomy पढ़ना है, anatomy में तीन चीज़ें दी गई हैं, syllabus में frog, pigeon और rabbit को, इसके बाद animal histology पढ़ना है, उसके tissue के बारे में पढ़ना है, इसके बाद physiology and biochemistry को पढ़ना है, ये सभी आपके gyology के syllabus है, इसके बाद animal embryology पढ़ना है, cell biology पढ़ना है, cytology and molecular biology, इसके बाद आपको mendels law, ये सारी genetics के portion है, वो सभी आपको पढ़ना है, इसके बाद biology आपको पढ़ना है, इसके बाद organic evolution पढ़ना है, ये पूरा syllabus आपका gyology का है, ये complete syllabus आप अगर कबर कर लेते हैं, तो सभी चीज़ें आपके लिए easy हो जाएंगे, अब अगर आप इस botany और geology में से, अगर आप कुछ मदद चाहते हैं, इसका question practice हो, study material हो, question practice, दूसरा, अगर आप study material चाहते हैं, या आप mock test इसके लिए चाहते हैं, या आप पढ़ना चाहते हैं, class करना चाहते हैं, life class, तो हमारे पास experience faculty हैं, और senior faculty भी हैं, कुछ हमारे साथ जुड़े हुए, जो कि BPSCB qualify किये हुए हैं, तो आप उनके साथ भी पढ़ सकते हैं, अगर आपको इन में से कुछ भी ज़रुरत है, अगर आप cotton biology की मदद चाहिए, आप हमें contact कर सकते हैं, 9471 455844, यह हमारा WhatsApp नमर है, आप call भी कर सकते हैं और WhatsApp भी कर सकते हैं, यह हमें आप लिख सकते हैं mail, cotton biology at the rate of gmail.com, थैंकियो सो मच for watching the video, अब अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इसका में में किस तरह के questions पूछे जाएंगे, उसमें क्या importance होगा, और pre में क्या importance topic होगा, यह तो पूरा syllabus हमने बताया कि क्या syllabus है, अब इस syllabus में भी क्या-क्या important होता है, जहां से question आने का संभावना होता है, कहां से question click होता है, और basic concept अगर आपको पढ़ना है या जानना है, तो उस पार हम लोग बात करेंगे कि कैसे वो आप cover कर सकते हैं, कहां से question practice कर दी है, तो उसके लिए फिर हम लोग अगले class में मिलेंगे, अभी के लिए इतना ही, thank you so much for watching the video, thank you.